बिहार में शराब बंदी होने के बावजूद भी कई बार शराब पीते हुई कई लोग नजर आते हैं तो कई बार शराब तसकरी की खबर सामने आती है ऐसे में आपको बता दें कि एक सिक्षक के शराब पीकर ड्रामा करने का वीडियो इस वक्त वाइरल हो रहा है जिस पर सवाल भी उठ रही है बता दें मुझाफर पुर के सिक्षा भवन इस्तित जाज कैम्प में शराब पीकर ठाम इंप्रेशर दिलाने पहुंचे हेड मास्टर को मिठनपूरा थाने की पुलिस ने गिरफतार कर लिया है बताया गया कि कैम्प में शराब पीकर हेड मास्टर के पहुंचने पर हरकंप मच गया इसके लिए लगबग एक घंटे तक जाचुडू की रही शराब के नसे में धुद हेड मास्टर ना नाम बता पा रहे थी और ना ही हस्ताक्षर करा पा रहे थी हंगामे के बाद जिला सिक्षा पतादिकाडी के हस्त चेप से सिक्षक को बाहर ले जाया गया जानकाडी के अनुसार सिक्षक का नाम जितिंद्र राय बताया जा रहा है जो जिले के बंदरा प्रखंड के एक स्कूल के हिड मास्टर के पत पर कारियत है उधर जिला सिक्षा अधिकाडी अजय सिंग ने बताया कि बंदरा प्रखंड के किसी स्कूल में सिक्षक हिड मास् इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई और मिटनपूरा पुलिस ने हेड़ मास्टर को गिरफतार कर लिया हाँ एक टीचर ऐसे आ गए थे जो संभवता सराब पिये हुए थे और उनको पुलिस ले गई बंदरा का टीचर नाम हमको ध्यान में नहीं है विसकूर करते हुए तो नहीं उसको कह सकते हम आए थे में जब हमको पता चला कि एक टीचर वहां पे हंगामा कर रहा है और वो दारू पिये हुए है जैसा कि हमारे स्टाफ के दोरा सुचना दी गई थी तो हम आये थे को पर्थम दिरिश्टिया वो निश्चित रूप से सराब पिये हुए था और पुलिस को फोन करके उसको हैंड हुए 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 हुए